हाय, मैं हूं Vinayak Grover और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ESOPs के बारे में, यानी employee stock ownership plan, यानी एम्प्लॉयज़ के लिए एक ऐसा बेनिफिट प्लान जिससे एम्प्लॉयज़ अपने कंपनी के शेयर्स को हैवी डिस्काउंट पे या फिर उस प्राइस पे खरीद सकता है जिस प्राइस पे उसके फाउंडर्स ने, डायरेक्टर्स ने या फिर इन्वेस्टर्स ने खरीदे हैं। तो अब एम्प्लॉय के पास एक ऑप्शन है कि वो अपनी कंपनी के स्टॉक्स को खरीद के एज एन ओनर उस कंपनी में कंट्रीब्यूट कर सके, ना कि सिर्फ एज एन एम्प्लॉय। और आगे जाके अगर कंपनी ग्रो करती है तो वो अपने शेयर्स को सेल करके एक बड़ा प्रॉफिट भी जनरेट कर सके। तो एग्जाम्पल के तौर पे गूगल की स्टोरी लेते हैं। जब गूगल ने अपना आईपीओ निकाला तब लैरी पेज और सर्गी ब्रिन उसके फाउंडर्स वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन तो बने ही, लेकिन उसके साथ उनकी कंपनी के हजार से भी ज्यादा एम्प्लॉयज मिलियनेयर्स बने because of this ESOPs. ऐसे स्टॉक ऑप्शंस जो उन्होंने तब खरीदे जब गूगल की वैल्यू बहुत ही कम थी और स्टार्टिंग के एम्प्लॉयज को वो शेयर्स बहुत सस्ते में मिले, और जब उनका आईपीओ लॉन्च हुआ, जब और उन्होंने एग्जिट ली यानी अपने शेयर्स को सेल किया, तो बहुत ही एक हैवी प्रॉफिट कमाया। तो ESOPs के जरिए अब एक एम्प्लॉय भी अपनी वेल्थ क्रिएट कर सकता है जितनी उसके फाउंडर्स ने, डायरेक्टर्स ने या फिर सीईओ ने की है। तो अब सवाल ये उठता है कि कोई कंपनी अपने एम्प्लॉयज को क्यों और कब ESOPs देगी, कैसे आपको ESOPs grant होंगे, कैसे आप उन ESOPs को शेयर्स में कन्वर्ट करवा सकते हैं और आगे जाके उन शेयर्स को बेच के एक प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं अपने लिए। तो आगे बढ़ने से पहले एक बार इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आगे आने वाली बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड वीडियोस को आप मिस ना करें। तो अब आगे बढ़ते हैं कि कोई कंपनी अपने एम्प्लॉयज को ESOPs क्यों देगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं और आप वहां पे पूरी जी जान मेहनत से अपना काम करते हैं, यानी आप पूरे efforts लगा देते हैं उस कंपनी को ग्रो करने में, हेल्प करने में, आप वहां पे सिर्फ इसलिए नहीं टिके हुए कि आपको सैलरी चाहिए, आप उस कंपनी के विजन और मिशन को समझते हैं और उस कंपनी में अपनी पूरी जान लगा के उसको ग्रो करवाना चाहते हैं। तो आपका एम्प्लॉयर भी चाहता है कि आपका जैसा वैल्यूएबल एम्प्लॉय उनके साथ जुड़ा रहे और उनको कभी छोड़ के ना जाए, क्योंकि आपने उनकी कंपनी को इतनी वैल्यू जनरेट करके दी है और अब उनकी बारी है कि वो आपको एक वैल्यू जनरेट करके दे। तो वो क्या करते हैं, वो आपको एक ESOPs देते हैं, यानी आपको एक ऑप्शन देते हैं कि अब आप उस कंपनी के स्टॉक्स खरीदिए और ना कि सिर्फ एज एन एम्प्लॉय, अब एज एन ओनर काम कीजिए, जिससे आपका उस कंपनी में ट्रस्ट बढ़ता है, आपको और ज़्यादा मोटिवेशन आता है काम करने का। तो अगर आप और efforts लगाते हैं काम में और आपकी कंपनी ग्रो होती है तो साथ-साथ आपकी वेल्थ भी ग्रो होगी।
और वहाँ पे इस वजह से ज़्यादा मोटिवेशन आएगा। अगर आप बहुत टाइम से काम कर रहे हैं किसी कंपनी में तो आपका कंपनी आपको esops grant कर सकती है। बहुत लंबा टाइम आपने उस कंपनी को सर्व किया है, 10-15 साल हो चुके हैं, अब वो आपकी कंपनी चाहती है कि आपको एक वैल्यू जनरेट करके दी जाए, इसलिए। या फिर अगर एक स्टार्टअप है और वो स्टार्टिंग में अपने एम्प्लॉयज़ को रिटेन करवाना चाहता है, क्योंकि किसी भी कंपनी में एम्प्लॉयज़ आते हैं, वहाँ पे ट्रेनिंग लेते हैं, सीखते हैं और उसके बाद चले जाते हैं किसी बड़ी कंपनी में, तो उसके वजह से स्टार्टअप्स को एक वैल्यू क्रिएट नहीं हो पाती है, वो जो वो ग्रोथ चाहते हैं वो नहीं हो पाती है। तो वो चाहते हैं कि अपने स्टार्टिंग के एम्प्लॉयज़ को रिटेन करके रखा जाए ताकि वो उनके सबसे क्रूशियल और ग्रोथ फेज में उनका साथ दे सके। इसीलिए वो अपने स्टार्टिंग के एम्प्लॉयज़ को ESOPs देते हैं फॉर रिटेंशन पर्पस। तो ये कुछ वजह होती हैं आपकी performance, efforts, आपकी longevity, आप कितने टाइम से रुके हुए हैं उस कंपनी में, या फिर आपको रिटेन करने के लिए आपकी कंपनी आपको ESOPs grant करती है। तो अब आगे बढ़ते हैं कि आपको ESOPs मिलेंगे कैसे। तो ESOPs एक ऐसा तरीका है कि कंपनी आपको अपने साथ एक लंबे टाइम तक जोड़ के रखना चाहती है। अक्सर क्या होता है, ESOPs आपको एक साथ नहीं दिए जाते। आपको ऐसा नहीं होता कि आज आपको ESOPs grant होने हैं तो एक साथ ही आपको सारे ESOPs grant हो जाएंगे। आपको धीरे-धीरे करके ESOPs दिए जाते हैं और वो जो पीरियड होता है जिसमें आपको ESOPs मिलेंगे वो होता है vesting period. इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। समझिए एक कंपनी की वैल्यूएशन है 1 करोड़ रुपए और उसके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है 10 लाख, यानी अब एक शेयर की वैल्यू कितनी हुई, 10 रुपीस, और आपकी कंपनी चाहती है कि आपको 10,000 ESOPs दिए जाएं, यानी आपको 10,000 शेयर्स खरीदने का ऑप्शन दिया जाए। अब वो कंपनी आपको 10,000 ESOPs एक साथ ग्रांट नहीं करेगी, क्योंकि अगर उसने आपको एक साथ दे दिए तो आप कल को कंपनी छोड़ के चले जाएंगे, फिर आप किसी और कंपनी में जाके वहां के ESOPs लेंगे, फिर आप वो कंपनी छोड़ के फिर किसी और कंपनी में, तो इससे उस कंपनी को कोई वैल्यू क्रिएट नहीं होती है। इसीलिए वो कंपनी आपको जब ESOPs देगी तो एक साथ ना देके थोड़े-थोड़े टाइम में थोड़े-थोड़े देगी, और उस जो पीरियड होगा जिस पीरियड में आपको वो सारे ESOPs मिलेंगे वो होता है vesting period. फॉर एग्जाम्पल, आपको एक कंपनी 4 साल में वो 10,000 ESOPs देने वाली है विद ईयरली वेस्टिंग, यानी हर साल के एंड में आपको 2,500 ESOPs मिलेंगे। जैसे ही आपका पहला ईयर खत्म होगा आपको 2,500 ESOPs मिलेंगे, सेकेंड ईयर के एंड होने पर आपको 2,500 और मिलेंगे, थर्ड ईयर के बाद 2,500 और फिर फोर्थ ईयर के एंड में फिर से 2,500। तो आपको टोटल कितने ESOPs मिल गए, 10,000, लेकिन हर साल के एंड में थोड़े-थोड़े। तो इससे कई बार क्या होता है, अगर आपको एक साल बाद ESOPs मिलने हैं तो कई लोगों का वहाँ पे मोटिवेशन थोड़ा डाउन हो जाता है, क्योंकि अब जो रिवॉर्ड आना है एक बार आ गया, अब आपको एक साल और टिक के काम करना पड़ेगा तब आपको अगले साल का रिवॉर्ड मिलेगा। इसलिए कई कंपनीज उसको ईयरली वेस्टिंग ना करके उसको क्वार्टरली वेस्टिंग करती हैं, यानी अब आपको एक साल का वेट करने की जरूरत नहीं है ESOPs लेने के लिए, अब हम आपको हर 3 महीने में ESOPs देंगे।
जो आपको ढाई हज़ार esop सब एक साल में मिलने वाले थे, आपको पूरा साल वेट करके एक साथ, अब वो आपको एक साथ नहीं मिलेंगे, अब वो आपको हर तीन महीने के गैप में मिलेंगे, यानी आपको क्वार्टरली वेस्टिंग होगी, यानी आपको हर क्वार्टर में esops दिए जाएंगे। कुछ कंपनीज जो बहुत ही स्टार्टिंग कंपनीज होती हैं, जो चाहती है कि उनके साथ एम्प्लॉय टिके रहें उनके बहुत ही क्रूशियल फेज में, वो मंथली वेस्टिंग भी करते हैं। ओयो ने स्टार्टिंग में अपने एम्प्लॉयज़ को हर महीने esops दिए थे, जितने esops उनको ग्रांट होने थे वो उन्होंने उनको हर महीने दिए, ताकि उनके लिए हर महीने एक रिवॉर्डिंग बना रहे और उनको हर महीने एक नया रिवॉर्ड मिलता रहे। इससे वो ज़्यादा टाइम तक एम्प्लॉय उन एक कंपनी के साथ टिक जाता है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जितने esops आपको मिले हैं आपके कलीग को भी उतने ही esops मिले। मे बी अगर आपको दस हज़ार esops मिले हैं, based upon your performance, based upon your efforts, आपकी वैल्यू कितनी है, आप क्या वैल्यू जनरेट कर रहे हैं कंपनी के लिए, मे बी वो आपके कलीग के लिए अलग हो। उसको दस हज़ार esops ना मिलके हो सकता है उसको पाँच हज़ार मिले या फिर पंद्रह हज़ार esops मिले। तो वो डिपेंड करता है उसकी performance पे और उसके efforts पे या फिर उसकी वैल्यू पे कि वो कितनी वैल्यू क्रिएट कर रहा है अपनी कंपनी के लिए। तो जिस प्राइस पे आपको वो esop मिलेंगे वो होगा उसका exercise price. फॉर एग्जाम्पल हम मान लेते हैं कि आपको दस रुपये पे ही वो esop मिले हैं, पर esop आपको टेन रुपीज़ मिले हैं, आप तो वो क्या हो गया आपका exercise price. मे बी हो सकता है आपके कलीग के लिए वो exercise price अलग हो, उसको दस रुपये में ना मिलके उसको हो सकता है पंद्रह रुपये मिले हो या फिर आठ रुपये या सात रुपये में मिले हो। नंबर ऑफ esops और exercise price हर एम्प्लॉय के लिए अलग-अलग हो सकता है based upon their performance and based upon how much value they are creating for their company. अब मान लेते हैं कि आपने अपना पूरा vesting period आप उस कंपनी में टिके रहे और आपको आपके हंड्रेड परसेंट esops मिल गए जितने आपको मिलने थे। तो ऐसा नहीं होता है कि आपको esops मिल गए अब आप जिंदगी भर कभी भी आप उनको shares में कन्वर्ट करवा सकते हैं। कंपनी आपको एक टाइम पीरियड देती है जिसको हम कहते हैं exercise period. आपको उसी पीरियड में अपने esops को shares में कन्वर्ट करवाना होता है, नहीं तो आपके सारे esops लैप्स हो जाएंगे। मे बी आपको कंपनी कहे कि जब आपका vesting period ओवर होगा तो उसके बाद आपके पास तीन महीने का टाइम है अपने esops को shares में कन्वर्ट करवाने का, यानी जो exercise price आपको दिया गया है आपको उस प्राइस पे अपने shares खरीदने होंगे अगले तीन महीने में, नो मैटर what कि उस टाइम पे मार्केट वैल्यू कितनी है। किसी भी पॉइंट पे जब आप उसके shares खरीदेंगे उसकी मार्केट वैल्यू कितनी भी हो, आपको वो shares exercise price पे ही मिलेंगे। ये सबसे बड़ा फायदा है esops का, जिसकी वजह से लोग एक हैवी प्रॉफिट जनरेट करते हैं थ्रू esops।
कि अगर कल को वो मार्केट वैल्यू तीन हज़ार भी हो जाती है तब भी आपको वो दस रुपये में ही मिलेगा, पाँच हज़ार भी हो जाती है तब भी वो आपको दस रुपये में मिलेगा, और अगर और भी ज़्यादा बढ़ती है पाँच से भी तब भी वो आपको दस रुपये में ही दिया जाएगा। Exercise period बहुत ही क्रूशियल पॉइंट है esops में, क्योंकि कई बार लोग exercise period पे ध्यान नहीं देते हैं और इस चीज़ को बहुत ही इग्नोर कर देते हैं, जिसकी वजह से मैक्सिमम एम्प्लॉयज़ के esops लैप्स हो जाते हैं। यानी उन्होंने चार पाँच साल उस कंपनी में काम भी किया, Vesting period पूरा भी किया, सारे esops भी कमाए, efforts भी पूरे लगाए, लेकिन उसके बाद भी उन esops को स्टॉक्स में कन्वर्ट नहीं करवा सके। कई लोग के साथ ऐसा होता है कि जब वो लोग जॉब छोड़ते हैं तब उनका एम्प्लॉयर कहता है कि आपके पास सिर्फ तीन महीने हैं, अपने esops को स्टॉक्स में कन्वर्ट करवा लीजिए, नहीं तो वो लैप्स हो जाएंगे। ESOPs के exercise period पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। एटलीस्ट एक साल से ज़्यादा esop पीरियड हो तो बहुत ज़्यादा बेटर है। तो अगर exercise period कम का है तो ये चीज़ आपको पहले से पता होनी चाहिए, इसीलिए exercise period पे ज़रूर ध्यान देना esop साइन करने से पहले। तो esop स्कीम डॉक्यूमेंट में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, esop पूल साइज का, यानी आपका जो esop पूल साइज है, कितना नंबर ऑफ esops है जिसमें से आपको esops मिलने वाले हैं। May be ESOP pool size आपकी कंपनी का एक लाख हो, अब उन्हीं एक लाख में से आपके सारे एम्प्लॉयज़ को esops दिए जाएंगे, जिसमें से आपको दस हज़ार मिल गए। मे बी हर किसी को एम्प्लॉय को सिर्फ दो सौ esops मिले, किसी को सिर्फ पाँच सौ esops मिले, तो esop पूल साइज क्या हो गया उसका वन लाख। इस तरीके से vesting period कितना है, कितने टाइम पीरियड में आपको मिलेंगे, हर साल आपको कितने esops मिल जाएंगे, ये चीज़ आपको समझनी है। उसका exercise period क्या है, कितने टाइम में आपको उन esops को स्टॉक्स में कन्वर्ट करवाना ही पड़ेगा, ये आपको चेक करना है। तो ये सब बातें क्लियर होने के बाद आप esops पे आगे बढ़ सकते हैं। इसमें से कोई भी पॉइंट को छोड़ना नहीं है, क्योंकि कई लोग किसी भी पॉइंट को छोड़ देते हैं, ध्यान नहीं देते हैं, और फिर बाद में या तो वो esops उनके लैप्स हो जाते हैं, या फिर अगर vesting period ज़्यादा है तो वो बिना अपने esops लिए कंपनी को लीव कर देते हैं और उनको जितने esops मिलने हैं उसका कुछ परसेंट लेके वो आउट हो जाते हैं। उसके बाद exercise period पे ध्यान नहीं देते हैं तो बचे हुए esops को वैसे लैप्स करवा देते हैं। तो इसलिए इन सब बातों पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। हम अगली वीडियो में मिलेंगे ऐसे ही किसी बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप के लेसन के साथ। और बाकी आप मुझे कमेंट में लिख के भी कोई टॉपिक बता सकते हैं जिस पे हम लोग आगे डिस्कस कर सकते हैं और आगे ऐसी कोई वीडियोस बना सकते हैं। तो इस चैनल को जाने से पहले एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बाकी अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी esops के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। Thank you.